हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो की टॉपिक में कुछ ऐसा सीमेंट क्राफ्ट करेंगे जो कि हम अपनी गार्डन को बहुत खूबसूरती के साथ डेकोर कर पाएंगे। जैसे कि यहाँ पर इस डॉल को देख सकते हैं। इस डॉल को मैंने सीमेंट से तैयार करी हूँ। किसी प्रकार की ट्रे गार्डनिंग या फिर किसी प्रकार की मिनीचर गार्डनिंग में भी यूज़ कर सकते हैं। देखने में भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देगी। आप भी चाहेंगे इस तरीके से बहुत आसानी से बना पाएंगे, वो भी बहुत खूबसूरती के साथ। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। इस क्राफ्ट को तैयार करने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले हमें इस तरीके से प्लास्टिक डोल लेना होगा। यहाँ पर देख सकते हैं बाज़ार में बहुत आसानी से इस तरीके से प्लास्टिक डोल मिल जाती है। ये बहुत हल्की प्लास्टिक है, 15 या 20 रुपया में मिल जाती है। बहुत ज़्यादा महंगी डोल लेने की ज़रूरत नहीं है। इसी तरीके से डोल होगा तो बहुत अच्छा होगा। देखिए ये प्लास्टिक है, हमें इसे सीमेंट से तैयार कर रहे हैं तो सालों साल गार्डनिंग में यूज़ भी कर पाएंगे। मैंने कुछ इस तरीके से 20 रुपया में खरीदी थी। इस तरीके से फेरी वाले के पास बहुत आसानी से मिल जाती है। डोल की ऊपर की ओर इस तरीके से ये लगा हुआ होता है, इसे आपको निकाल लेना है। यहाँ पर देखिए ये होल्स आपको दिखाई देगी, इसी तरीके से इसे निकालना है। देखिए उसको निकालने के बाद इस होल्स को हमें थोड़ा सा और बड़ा करना है, इसी तरीके से ही निकालना होगा। देखिए कुछ इस तरीके से इस होल्स को बड़ा करना है। कहीं पर भी दबाव होगा तो उसी तरीके से बन जाएगी, इसलिए आपको चेक करना है। उसके बाद एक खाली पॉट के अंदर बीच में इसी तरीके से आपको डोल को खड़ा रखना है। उसके अंदर आपको इस तरीके से सैंड भरना होगा, इधर उधर वो हिलेगी नहीं, इसी तरीके से ही रखना होगा। उसके बाद हमें मिक्सर तैयार करना है। उसके लिए हमें सीमेंट लेना होगा। सीमेंट में हमें सैंड मिलाना है, तो सैंड भी अच्छा से छान कर ही लेना है। यहाँ पर मैंने सैंड 50% ली हूँ, सीमेंट 50% ली हूँ, बराबर मात्रा में ली हूँ। इसी तरीके से दोनों को लेके अच्छा से मिला लेना है। पानी मिला के एक अच्छा मिक्सर तैयार करना है। घर पर इस तरीके से खाली बोतल पड़ा हुआ होता है, उसे आप इस तरीके से कट करके ले सकते हैं। डोल के अंदर मिक्सर डालना है, इसी की मदद से बहुत आसानी से मिक्सर डाल सकते हैं। इसलिए इस तरीके से खाली बोतल की सामने भाग को कट करके ले सकते हैं। डोल के अंदर मिक्सर भरने से पहले डोल को इसी तरीके से ही रखना चाहिए। उसके बाद जो बोतल को हमने कट करके लिए, यहाँ पे देख सकते हैं, डोल की ऊपरी हिस्से के साथ आपको जोड़ना है, तो बहुत आसानी से इस तरीके से मिक्सर भर सकते हैं। डोल के अंदर तक मिक्सर चली जाती है। इस बात का भी ध्यान रखें, जब भी मिक्सर तैयार करेंगे तो कुछ इस तरीके से ही होना चाहिए ताकि डोल के अंदर बहुत आसानी से मिक्सर चली जाए।
मिक्सर बनाते समय बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना चाहिए, इसी तरीके से ही बनाएंगे तो बहुत आसानी से डोल के अंदर मिक्सर चली जाएगी। अच्छा से जब ये ऊपर तक भर लेंगे उसके बाद इस तरीके से थोड़ा सा टैप करना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे टैप ज़रूर कीजिए, क्योंकि डोल के अंदर कहीं पर भी गैप होगा तो अच्छा से वो पैक हो जाएगी, सेट हो जाएगी। इसे निकालने से पहले अच्छा से एक दो बार टैप कर लीजिए, उसके बाद ही इस तरीके से निकाल लीजिए। बहुत आसानी से इस तरीके से निकल जाएगी, देख सकते हैं। निकालने के बाद भी अगर गैप दिखाई दे तो दोबारा इसके अंदर मिक्सर डाल सकते हैं। अच्छा से ऊपर तक पैक करना है। उसके बाद कम से कम इसे हमें 4 से 5 दिन के लिए छायादार जगह में रखना होगा। धूप में आपको बिल्कुल भी नहीं रखना है, छायादार जगह में 4 दिन के लिए रख लीजिए। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, 4 दिन के बाद फिर मैं आपके साथ इस वीडियो को शेयर कर रही हूँ। लेकिन फ्रेंड मैं यहाँ पर बीच बीच में पानी से स्ट्रॉन्ग बनाई हूँ, आपको भी बनाना होगा। जब ये बना के एक दिन हो जाएगा उसके बाद आप बार बार इसके अंदर पानी डाल सकते हैं। देखिए फ्रेंड, सीमेंट क्राफ्टिंग में जितना अच्छा से आप टाइम दे के बार बार पानी डाल के अगर इस तरीके से स्ट्रॉन्ग करके अगर निकालते हैं तो बहुत आसान होती है निकालने के लिए। अगर बहुत जल्दी अगर जल्दबाजी में अगर इस तरीके से निकालेंगे टूट भी सकती है, इसलिए आपको इस बात को ध्यान रखना होगा। इस डोल की प्लास्टिक बहुत हल्की है फ्रेंड, उसके लिए इस तरीके से ब्लेड या फिर कटर की मदद से अगर कट करके निकालने की कोशिश करेंगे बहुत आसानी से इस तरीके से कट हो जाएगी, इस तरीके से निकल भी जाएगी। किसी भी एक साइड से इस तरीके से अगर कट करने के लिए कोशिश करेंगे तो बहुत आसानी से सफाई के साथ निकल जाएगी। बहुत ज़्यादा महंगी डोल को लेके इस तरीके से ख़राब नहीं करना है। इसी तरीके से हल्की प्लास्टिक की डोल को लेके इस क्राफ्ट को तैयार कर सकते हैं। इसी तरीके से वो अच्छा से कट हो जाएगी। अगर निकालने में परेशानी हो तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा कट लगा के इस तरीके से टब में पानी लीजिए, उस पानी के अंदर इस डोल को इस तरीके से भिगा के रखिए। तो देखिए यहाँ पर हमने कट लगाए थे, इसके अंदर अभी ये पानी जाएगी, धीरे धीरे प्लास्टिक और सीमेंट इस तरीके से अलग होने लगती है। उसके बाद फिर से आप इस तरीके से कट करने के लिए कोशिश करेंगे, बहुत आसानी से कट हो जाती है। देखिए फ्रेंड, मैंने यहाँ पर एक लाइन पकड़ के कट कर रही हूँ। इसी तरीके से ही कट लगाना चाहिए ताकि निकालने में बहुत आसान हो। आप जब कभी भी इस तरीके से इस क्राफ्ट को अगर करने के लिए कोशिश करेंगे, इसी तरीके से इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए अगर करते हैं तो बहुत आसानी से इस तरीके से क्राफ्ट को आप बना पाएंगे। कहीं से भी अगर कट लगा के निकालेंगे तो टूट भी सकती है, इसलिए इस तरीके से दोनों साइड से ही कट लगाना है।
देखिए दोनों भाग जो जुड़ा हुआ था डोल के अंदर, उन्हीं दोनों जोड़ को मैंने इसी तरीके से ब्लेड से कट लगाई हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं। आप चाहे तो इस तरीके से ब्लेड से भी अगर कट करके निकालते हैं तो भी हो जाएगा। देखिए अगर कहीं पर भी अगर जोड़ अगर नहीं खुलती है, कहीं पर भी अगर निकालने में परेशानी हो तो इस तरीके से चाकू को गर्म कर लीजिए। गर्म करके भी अगर इस तरीके से कट लगाएंगे तो प्लास्टिक जो है पिघल कर इस तरीके से कट हो जाएगी। इसी तरीके से भी आप निकाल सकते हैं। बाई चांस अगर निकलने में परेशानी हो तो बार बार इस तरीके से पानी में भिगा सकते हैं। इस तरीके से पानी में भिगाने से प्लास्टिक और सीमेंट जो है बहुत अच्छा से और सफाई के साथ अलग हो जाती है। इसी तरीके से भी अगर निकालने की कोशिश करेंगे तो भी बहुत आसानी से निकाल पाएंगे। तो देखिए सबसे पहले मैंने दोनों तरफ से कट लगाई हूँ, उसके बाद इस तरीके से पानी में भिगा के निकालने की कोशिश करी, बहुत आसानी से ये प्लास्टिक जो है इस तरीके से सीमेंट से अलग हो चुकी है। इसी तरीके से आराम से आपको निकालना होगा। यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लग सकती है, लेकिन इस तरीके से अगर सफाई से निकालने की कोशिश करते हैं तो बहुत आसानी से इस तरीके से सफाई से निकाल पाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं इस डोल को देखिए, मैंने दो हिस्से में इस तरीके से कट करके निकाली हूँ। इसी तरीके से ही निकालना चाहिए। इस डोल को देख सकते हैं बहुत सफाई से निकला है, कहीं पर भी डैमेज नहीं हुआ है। इसी तरीके से आपको भी ध्यान में रखते हुए बनाना होगा। दोनों भी एक जैसा दिखाई दे रही है। इसी तरीके से सफाई से निकलना चाहिए। तो इसे और 2 दिन के लिए पानी में भिगा के रख सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड, मैंने यहाँ पर 2 दिन और पानी में रखने के बाद मैं यहाँ पर कलर पेंट कर रही हूँ। आप भी इस तरीके से कलर आर्ट कर सकते हैं। सबसे पहले सीमेंट के ऊपर इस तरीके से वाइट कलर करना चाहिए। उसके बाद आप अपनी मनपसंद के हिसाब से इसे कलर आर्ट कर सकते हैं।
डोल को देख सकते हैं, कलर आर्ट करने के बाद डोल कितना ज़्यादा खूबसूरत दिखाई दे रही है। देखिए इस तरीके से जब ये प्लास्टिक को यूज़ करते हैं तो बहुत जल्दी ख़राब भी हो जाती है, लेकिन जब इस तरीके से सीमेंट से तैयार करते हैं तो ये लंबे समय तक हम अपनी गार्डनिंग में यूज़ कर सकते हैं, किसी प्रकार की ख़राब नहीं होती है। आप भी चाहे बहुत आसान तरीके से इन सब चीज़ों को तैयार कर सकते हैं। आप अगर इस तरीके से मिनीचर गार्डनिंग वगैरह तैयार करते हैं या फिर ट्रे गार्डनिंग वगैरह करते हैं, किसी प्रकार की गार्डन को डेकोर करना चाहते हैं तो इस तरीके से इन चीज़ों को घर पर ही तैयार कर सकते हैं। इसके अलावा भी मेरे चैनल में और भी काफ़ी सारे वीडियोस वगैरह है जो कि इस तरीके से मैं क्राफ्ट वगैरह करती हूँ। आप अगर उस तरीके से चीज़ों को अगर बनाना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर भी जाके देख सकते हैं। इसी तरीके से आप अपनी मिनीचर गार्डनिंग के लिए घर पर ही बहुत आसानी से बना पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड, आज की इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। वीडियो पसंद आए लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल पर पहली बार होंगे सब्सक्राइब करना ना भूलिए। कहीं पर भी डाउट होगा तो कमेंट करके पूछ सकते हैं।